नमस्कार दोस्तों, आज बात करूंगा Simpl Pay Later के बारे में। अगर आप ड्यू डेट के बाद पेमेंट करते हैं तो क्या चार्जेस लगेंगे उसके बारे में बात करेंगे। वीडियो पहली बार देखें तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब। यहाँ पर स्क्रीनशॉट दिखाना चाहूँगा, वहाँ पर आपको साफ-साफ दिख जाएगा कि वहाँ पर 250 प्लस जीएसटी लगेगा अगर आप Simpl Pay Later का जो ड्यू डेट होता है, मान लीजिए अगर आपका ड्यू डेट है पाँच तारीख और पाँच तारीख को आप पेमेंट नहीं कर पाते हैं, और इसमें यह भी लिखा हुआ है स्क्रीनशॉट पर कि बाकायदा आपको मैसेज भी किया जाएगा, मेल भी किया जाएगा, अलर्ट भी आपको दिया जाएगा कि आपकी ड्यू डेट किस डेट को है और आपको पेमेंट कब तक करना है। उसके पहले भी आप कर सकते हैं। उसका बेनिफिट ये होता है कि आपकी जो क्रेडिट रिपोर्ट है वो सही होती है और जो जिस भी ऐप को आप यूज़ कर रहे हैं, जिस भी प्लेटफॉर्म को यूज़ कर रहे हैं, वहाँ पे आपका ट्रस्ट बिल्डअप होता है, उसकी वजह से आपकी क्रेडिट लिमिट बढ़ सकती है। तो ड्यू डेट से पहले करने का तो ये फ़ायदा है, लेकिन अगर आप ड्यू डेट के बाद पेमेंट करते हैं तो 250 प्लस जीएसटी आपको देना पड़ जाएगा। और स्क्रीनशॉट में उनका साफ-साफ कहना है कि हम आपको ड्यू डेट की जो इन्फॉर्मेशन है वो मेल करेंगे, मैसेज करेंगे, आपको बताते रहेंगे ताकि आपको ड्यू डेट याद हो। लेकिन उसके बाद भी अगर आप ड्यू डेट पर पेमेंट नहीं करते हैं Simpl Pay Later का, तो आपको 250 प्लस जीएसटी आपको देना पड़ सकता है। इस वीडियो के इतना ही। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। स्लाइस पे का जो ड्यू डेट के बाद लेट चार्जेस है वो आपने देख लिया। इस वीडियो में बस इतना ही बताना था, छोटा सा वीडियो था। इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।